हालो फ्रेंड रिकम बैक टो मैं चैनल आज एक और वीड़ आपके साथ में शेयर करने के लिए आई हूँ जो लोग फरस्टें मेरी वीडियो को देख रहे हैं मैं आपको बता देना चाहते हैं छोटी छोटी स्टोरी इस पैराग्राफ ऐसे मैं आपके साथ शेयर करते हूँ जिनसे हम बहुत सारी नहीं वर्ट सिखते हैं अपनी होकेवरी को इंप्रूफ करते हैं साथ ही जो भी ग्रामर जाती है मैं कोशिश करती हूँ कि एजी भी मैं आपको एक्स्प्लेइन कर सकूँ तो यह आज को जो हमारा टॉपिक है बहुत ही ज़दा इंपोर्टन है साथ ही इंट्रेस्टिंग भी है तो हमारा टॉपिक का नाम है आज का happiness means खुशी और देखते हैं क्या है इसके अंदर happiness is something which we cannot or can't describe in words it can only be felt from someone's expression of a smile happiness is something happiness means खुशी is means है something means कुछ या कोई चीज खुशी कोई चीज है या कुछ है विच जिसे we cannot describe we means हम cannot यह नहीं के नहीं सकते describe means होता है बया करना या वर्णन करना खुशी कोई चीज है जिसे हम बया नहीं कर सकते in words शब्दों में ठीक है खुशी कोई चीज है जिसे हम बया नहीं कर सकते शब्दों में या खुशी कोई चीज है जिसे हम शब्दों में बया नहीं कर सकते it can only be felt it can, यह सकते है only cable, यह सकते है only cable, be felt यह निके महसूस होना, be means होता है होना, felt यह निके महसूस करना, तो इसे केवल महसूस कर सकते है from someone's expression of a smile, from someone's, यह निके किसी के expression of smile means होता है expression means होता है, मुख की आकरित यानि के चहरे पे जो भाव आ रहे हैं, चहरे के जो expressions आ रहे हैं, उनके चहरे की smile को देख करके, उनके खुशी को देख करके केवल इसे महसूस कर सकते हैं या किया जा सकता है, ठीक है, likewise इसी तरह या इसी प्रकार, happiness is a signal or identification of good and prosperous life, happiness इनके खुशी is means है, a means एक signal यानि के संकेत, इसी तरह या इसी प्रकार, खुशी एक संकेत है और identification, identification means होता है, पहचान, इसी प्रकार या इसी तरह खुशी एक संकेत और पहचान है, संकेत या पहचान है, of good and prosperous life, of यानि के काकी के, मैं आपको बहुत बार बताया, of का use, most of the time हम काकी के बताने के लिए करते हैं, तो good य यानि के सम्रद्र लाइफ का संकेत या पहचान है, खुशी prosperous life का, यानि के अच्छी और prosperous life का पहचान है, happiness is very simple, यानि के खुशी जो है वो बहुत सरल है, या बहुत आसान है to feel, feel means महसूस करने के लिए, ठीक है, happiness यानि के खुशी is means, very means, बहुत simple, यानि के सरल है, आसान to feel, feel करने के लिए खुशी जो है बहुत आसान है या बहुत सरल है feel करने के लिए and difficult to describe and difficult और cutting है to describe describe means क्या होता है describe means मैं आपको पहले बताया word learn करना या बया करना कहते हैं हम उस चीज के बारे में बताना खुशी कैसी आप कैसे बताओगे सिर्फ हम अपनी smile से बता पाते हैं कि आज मैं बहुत खुश हूँ कुछ शब्दों को बोल दोगे पर कैसा महसूस कर रहे हो उसके लिए हमारे पास शब्द नहीं होते तो यहाँ पर इसी लिए इस term को use कि है कि difficult to describe या नि कि उसको बया करना cutting है moreover इसके लावा आप लोगों को याद हो गया I know last video में आपने मुझे पताया बहुत सारी comments आए कि moreover का meaning इसके लावा या इसके साथ साथ भी है happiness comes from within comes यानि कि आती है यह हमारा क्या हो गया present indefinite tense हो गया बहुत बार मैं आपको यह चीज़ बता चुकी हूँ क्योंकि come के साथ मैं s या es का use हम वहीं पर करते है from within यानि के अंदर से from means होता है safe within यानि के अंदर से हम बोलते है na within within यानि के आपके खुशी अंदर से आती है आप खुशी आपके अंदर से आती है अब यहाँ पर within का use एक चीज़ याद रखीगा आप within का use किसी भी things के साथ में नहीं कर सकते है किसी भी चीज़ के साथ में नहीं कर सकते है कि वो समान जो है वहाँ अंदर कमरे में रखा है तो आप within room नहीं बोलेंगे still means चुराना कि कोई नहीं चुरा सकता है किसी किंदर एक दर नहीं पावर नहीं कि कोई चुरा ले आपकी your happiness आपकी खुशी को everyday हर एक दिन या रोजाना दोनों ही आप बोल सकते है we see हम देखते हैं we के साथ में only see है यानि कि हम देखते हैं from the outside जो हमें बाहर से खुश देखते हैं बट लेकिन deep down they are broken deep down का मतलब क्या होता है गहराई में जाना या फिर इसका exact word अगर हम देखें यह जो है हमारे एक तरह किसी phrase भी बनती है बहुत बार असलियत में deep down means असलियत में आसल में कि गहराई में वो इनसान कहसा है अगर इस word को हम समझे deep down means गहराई में they are broken they are way है broken यानि कि टूटे हुए है R के साथ में third form का यूज हो रहा है यानि कि कोई भी काम पहले से हुआ हुआ है जब कोई काम पहले से हो गया होता है और present में बोलते है कि वो काम हुआ है तब हम R के साथ में is R, M के साथ में third form का यूज करते है they are broken वो टूटे हुए है and or are sad और दुखी है from the inside और वो अंदर से दुखी है ठीक है, simple है, easy आग, think आपको समझ में आ रहा होगा for many people for many people, यानि के बहुत से लोगों के लिए money is the main cause money यानि के पैसा is the main cause sorry, मैं हमेशा पैसा बोलती हूँ money means रुपिया होता है, ठीक है currency हम जिसे बोलते है is the main cause, main यानि के मुख्य cause यानि के कारण money जो है, वो मुख्य कारण है of happiness or grief happiness यानि के खुशी का और grief यानि के दुख का for many people, बहुत से लोगों के लिए पैसा जो है, वो मुख्य कारण है खुशी या दुख का simply, but this is not लेकिन, but यानि के लेकिन, this is not यह है नहीं है, देखे, but का use हम कहाँ पर करते हैं, जब हम किसी भी बात का उल्टा बोलना चाहते हैं, कि मैं जाओंगा, लेकिन मुझे ये काम है, ठीक है मैं जाओंगा, लेकिन मुझे ये काम है, तो यहाँ पर क्या हो गया मैंने उस sentence को जो है अलग कर दिया, but this is not right, लेकिन ये सही नहीं है, money can buy you food, luxurious house, healthy lifestyle, servants and many more, money can buy money से खरीच सकते हैं money can buy you food money से आप food खरीच सकते हैं भोजन खरीच सकते हैं, यहाँ पर can का use क्या हो आपकी पावर बताने के लिए, आपकी पावर ही तो है ना, कि आप चीजों को खरीच सकते हैं, luxurious house ये निके आलिशान घर खरीच सकते हैं healthy lifestyle ये निके healthy ये निके स्वस्थ lifestyle जीवन शहली आप खरीच सकते हैं, servants, नौकरों को आप खरीच सकते हैं and many more facilities and many more ये निके बहुत अधिक facilities ये आपकी सुविधाएं और भी आप बहुत से सुविधाएं खरीच सकते हैं but लेकिन money cannot buy you happiness money ये निके पैसा cannot buy नहीं खरीच सकती you तुम्हारी लिए happiness ये निके money जो है पैसा तुम्हारी लिए खुशी नहीं खरीच सकता, simply अब दिखा but का use यहाँ पर क्या हुआ कि वो ये सब चीज़े तो खरीच सकती है लेकिन वो ये काम नहीं कर सकती तो यहाँ पर लेकिन हमने इसी लिए use किया, but का use हम जदा तर वहीं करते हैं जब हमें किसी चीज़ का विरुद बोलना होता है, उसके against बोलना होता है ठीके, simple way में and or if money can buy happiness, अगर money यानि के रुपिया या पैसा can buy happiness, याकर रुपिया पैसा खुशी खरीद सकता ठीके, buy means खरीदना happiness जेने के खुशी खरीद सकता then तब the rich would be the happiest person on the earth तो rich जो है, जो amir लोग है would be मतलब वो होते ठीके, would be मतलब होते है, होते ऐसा हम, देखे, will करना past form होता है, would इसको हम, जब हम perception करते हैं किसी भी चीज़ के बारे में, सोचते हैं कि ऐसा होता, मेरे पास ना 10 रुपे होते ना, आज मैं आईस्क्रीम खाता है नहीं है मेरे पास, पर मैंने ऐसा सोचा, कि मैं आईस्क्रीम खाता तो वहाँ पर हम would का use करते हैं इसका sentence जो end होता है वो ता है, ती है से होता है होता, सोरी, ता है नहीं, ता सी होता या करता, ठीकि मैं इह करता, मैं इह सूचता, मैं इह हसता मैं इह पहनता, इस तरीके से तो जो rich हैं, अमीर लोग जो हैं वो सबसे happiest person होते इस धरती के ओपर बट लेकिन, we see हम देखते हैं contrary image, contrary यानि के विपरीट image, यानि के इसके बिलकुल अलग वाली image of the rich, अमीर लोगों के हम इसके बिलकुल विपरीट या इससे बिलकुल अलग image चभी को देखते हैं, as क्योंकि they are sad, fearful, anxious and anxious stressed and, क्योंकि they are sad, क्योंकि वे दुखी है, fearful, यानि के डरे हुए है, anxious, यानि के घबराए हुए है, या वो चिंतित है, बहुत अदा, stress means क्या होता है तनाव ग्रस्त है, उनोंने बहुत अदा तनाव लिया हुआ है, बट लेकिन, we see हम देखते हैं a contrary image, यानि के एक विपरीत छभी को of the rich, rich यानि के अमीर लोगों की विपरीत छभी को देखते हैं क्योंकि वे कैसे हैं, वे दुखी है डरे हुए है, चिंतित है, तनाव में है और वे डरे हुए है, चिंतित है, तनाव में है और suffering from various problems suffering यानि के वो पीडा में है वो सफर कर रहे है, वो पीडित है from various problems various यानि के विबिन प्रॉब्लम्स यानि के समस्याओं से वो पीडित है, simply इसरी के से, in addition शामिल करते हुए है, शामिल करने के साथ-साथ, या इसमें शामिल करते हुए, इसमें जोडते हुए, देखे words को ने एक चीज हमेशा याद रखी जब आप regular basis पे पढ़ते हैं किसी भी चीज को, नियम बनाएए कि आपको 5 minutes ही पढ़ना है, आपको 10 minutes ही पढ़ना है, मैं daily video डालती हूँ और सिफ 10 to 12 minutes, 13 minutes की, almost इसे ज़्याद की नहीं डालती तो simply वहाँ पर क्या होता है, हम daily practice कर रहे हैं और इतनी से time में न, हमें चीज़े अगर याद हो रही है in addition, अगर आप लोगों को याद हो गया है it means कि आपके mind में वो कहीं बैठ गया है आप लोगों चीज याद हो रही है, ठीक है in addition, इसमें शामिल करते हुए, इसमें जोडते हुए they have money, उनके पास पैसा है, still, फिर भी ठीक है, they have money, उनके पास पैसा है, still, फिर भी they lack in social life, they lack, उनकी कमी है in social life नहीं कि उनके सामाजिक जीवन में कमी है with their family, उनके परिवार के साथ, specially their wives specially, यानि के खास तोर पर, या खास कर उनकी wives के साथ में, उनकी बीवियों के साथ में, इस तरीके साथ बोल सकते हैं, normally यह चीज़ जो हम देखते हैं, कि बहुत अमीर अमीर जो लोग होते हैं, उनका जो है समाज में वो चर्चित बोहत हैं, बट उनको लोग कम ही among them, उनके बीच में तलाग का यह मुखे कारण है, क्योंकि आप लोगों ने यह, आप देखें, यहाँ पर नहीं चीज़ बूल दिना चाहती हूं आपसे, कि आप यहाँ पर यह में सूचे कि इसमें आपने तलाग क्यों डाल दिया, बीवी क्यों डाल दिया, इसलिए नहीं, यह सिर्फ एक टॉपिक की तौर पर मैं आपको यह बताया है, क्योंकि आपने खुद देखा होगा कि इतने बड़े-बड़े इतने बड़े-बड़े नेता हैं, जिनके पास में बहुत सा पैसा है, बट उनकी वाइफ उनसे अलग हो जाती है, या वो अपनी वाइफ से लग जाती है, उसका रीजन यही होता है, क्योंकि वो खुश नहीं होता है, simply यह कहने का मतलब है, ठीक है, अब हमारा टाइम है, इन तीनों वर्ड से आपको sentence बिराने है, comment box में लिखना है, तो first word है हमारा आज का signal, यानिके संकेत देना, ठीक है, या एक तरीके से इशारा करना, वो भी आप समझ सकते हैं, facilities यानिके सुविधाएं, ठीक है, facilities यानिके सुविधाएं, and contrary यानिके, विप्रीट, किसी भी च इसका अलग होना, बहुत ही simple way में, अब टाइम ये three word का dictation के, so first जो dictation का हमारा word है, वो है expression, expression, dictation का first word, second word है हमारा prosperous, and third word है luxurious, luxurious, first है expression, prosperous, luxurious, I hope ये विडिया आपको पसंद आया होगा, कैसे लगाएं, please मुझे comment में जरूर बताएगा, last, बहुत सारी videos में आपके साथ में share कर चुक, आपके काफे सारे comment आते हैं, मैं के हमें शुरूर से video देखने हैं, तो मैंने playlist बनाया हुआ है, हर video में हम आपको playlist भी share करती हूँ, simply आप description box में से वो भी देख सकते हैं, और मेरे channel पर जाकर के भी easily आपको मिल जाएगा, ये topic क इसा लगा है, प्लीज मुझे comment में जरूर बताएगा, thank you so much